तो मैं सबसे पहले अपना परिचय देना चाहूँगा कि इसी पंजाब जोन से निकल करके अभी 35 वर्षों से मधुबन में मधुबन निवासी बनने का सौभाग्य प्राप्त है। मैं अपने आप को बहुत भाग्यशाली मानता हूँ कि 70 के दशक में 1970 में, जैसे दीदी जी ने कहा कि अचानक मुझे आना हुआ जलंधर में, जिन दीदी ने शरीर छोड़ा वो 1970 में हमारे लौकिक बड़े भाई को उन्होंने ज्ञान में चलाया था। उस समय मैं 5 साल का था, लेकिन 7 साल 8 साल की उम्र में मेरे को उंगली पकड़ करके माताजी भी सेंटर पे उनके पास लाना शुरू किया था शिमला में। मैं शिमला का रहने वाला हूँ। शिमला में भी ऐसे गांव से निकला हूँ। जब मैंने अपनी आध्यात्मिक यात्रा शुरू की थी तो उस गांव में ना बिजली थी ना सड़क थी, लेकिन फिर भी जब भैया को ज्ञान अच्छी तरह से समझ में आया तो उन्होंने एक लक्ष्य, क्योंकि परिवार में सबकी शादियां हो गई थी, मैं ही एक कुमार बचा था। तो उस समय भैया ने अंदर से ये इच्छा रखी कि भी कम से कम एक बच्चा हमारा इस संस्था में जुड़ जाए। आज के परिवेश में कोई भी माँ बाप अपने बच्चे को सन्यासी होते हुए देखना चाहेगा? पड़ोसी का बन जाए, हमारा ना बने, ऐसा होता है कि नहीं होता है? लेकिन उस समय मेरे ऊपर ये उनकी नज़र थी, लेकिन मैं छोटा था, मुझे पता नहीं था। लेकिन मुझे याद है 78 में पहली बारी जब बाप दादा से मिलने के लिए आप जब मधुबन में आएंगे तो ओम शांति भवन भी नहीं होता था, मेडिटेशन हॉल होता था। वहाँ पर बाबा अव्यक्त बाप दादा गुलजार दादी के तन में आए थे। तो हम 5 का परिवार का ग्रुप उस समय तो, अभी तो आप डायमंड हॉल में बैठते हैं, कितने दूर से देखते हैं, लेकिन अलग उस समय पर्सनल मुलाकात बाप दादा से होती थी। तो मुझे वो दिन याद आ रहा है आज। तो जब हम बाबा के सामने गए तो सबसे पहले अव्यक्त बाप दादा ने मेरे से प्रश्न पूछा था, बच्चे कच्चे हो या पक्के हो? स्वयं ऑलमाइटी अथॉरिटी कह रहा है कि बच्चे कच्चे हो या पक्के हो। मैं 4th से 5th standard में आया था, फर्स्ट डिवीज़न में पास हुआ था। तो भैया ने शर्त रखी थी अगर फर्स्ट डिवीज़न में आएगा तो तेरे को भगवान से मिलाएंगे। अब भगवान क्या है वो कुछ पता नहीं है, लेकिन एक इच्छा तो थी ना कि मैं भगवान से मिलने जा रहा हूँ। और बाप दादा ने मेरे से ही प्रश्न पूछ लिया, कच्चे हो या पक्के हो? अब मेरे को उत्तर देना तो था, आता नहीं था उत्तर। मैंने मुड़ के ऐसे थोड़ा भैया की तरफ देखा तो उन्होंने धीरे से बोला, बोल दे पक्का हूँ। अब उत्तर जब बच्चों को मिल जाए तो क्यों धीरे बोलेगा वो। मैंने जोर से बोला, अभी भी मुझे वो मानस पटल पे स्मृतियाँ याद आ रही। मैंने जोर से बोला, बाबा पक्का हूँ।
लेकिन बाप दादा ने उस समय मेरी जन्म पत्री पढ़ ली थी। जैसे आज कहा ना कि बाबा के पास हम सब बच्चों की जन्म पत्री है, वो सब जानता है, बताता नहीं है, लेकिन जहां इशारा देना होता है वो बहनों के द्वारा फिर दे भी देता है, ऐसा नहीं है छोड़ता नहीं है। तो वो शब्द हमने लिखे, लेकिन उसके बाद आए गए पूरा हुआ, अपनी पढ़ाई की और मैंने आईटीआई करने के बाद सोचा कि अपना कोई कारोबार करेंगे। लेकिन बाबा ने जो कच्चा और पक्का पूछा ना, तो मेरा भाग्य उसी समय मधुबन में निश्चित हो गया था। लेकिन उसके पीछे मैं हमेशा, क्योंकि दुनिया में लोग ये सोचते हैं कि भी हम लोग सबका ये लक्ष्य होता कि किसी साधु संतों ऋषियों का बड़ों का सानिध्य हमारे ऊपर हो तो धन्य समझते हैं अपने को। लेकिन 83 में मैंने आईटीआई मोटर मैकेनिक का जब किया तो ड्राइविंग का मेरे को शौक था और ब्रदर की पोस्टिंग सुंदरनगर में थी और रहते हम बिलासपुर में थे। पहली बारी ब्रदर ने कहा कि शिमला जाओ, शीला बहन मंडी में जो रहती है उनको गो, गोडों में दर्द रहता था, घुटनों में, वैद्य की दवाई लेके आओ। तो घर में कार भी थी, स्कूटर भी थे। और मैंने भैया को बोला कि मौसम बाहर ख़राब है, आप गाड़ी की छुट्टी दो। देखिए संयोग देखिए, पहला दिन गाड़ी मैं ही ड्राइव करता था, भैया साथ में बैठे होते थे, लेकिन उस दिन पहली बारी मेरे को छुट्टी दिया और मैंने पहली बारी झूठ भी बोला था। मौसम ठीक था लेकिन मैंने जान के बोला कि मौसम ख़राब है ताकि गाड़ी की छुट्टी मिले। अब मैं घर से चला सफ़ेद कपड़े पहन कर के, बैज पहन कर कि सबसे पहले सेंटर पे जाऊंगा, दीदियों को बताऊंगा कि मैं गाड़ी लेके आया हूँ। बचपना था। अब मैं घर से चला, पाँच किलोमीटर भी आगे नहीं गया था कि आगे अमीर चंद भाई, चंद्रमणि दादी और विजय बहन खड़े हैं। कॉलेज के लड़कों ने रोड बंद कर दिया। अब उस समय यज्ञ में गाड़ी नहीं होती थी अपनी, 83 की बात है। पंजाब जोन में चंद्रमणि दादी टैक्सी करके कुल्लू जा रही थी, मनाली, कुल्लू मनाली जाना था और मंडी में उनको नाश्ता स्नान पानी करना था। चार बजे निकले हैं। अब वो एक घंटे से खड़े थे। मैं गया नज़दीक तो दादी को ओम शांति किया, तो दादी ने मेरे को ऐसे तीन बारी नीचे ऊपर देखा, तो दादी तो मुझे जानती नहीं थी, मैं तो जानता था दादी को। तो फिर पूछा कौन हो, मैं कहा, मैंने फिर भैया का नाम लिया कि मैं उनका भाई हूँ। तो अमीर चंद भाई बोले कि दादी को स्नान का ख्याल है, अब रास्ता कब खुलेगा पता नहीं। मैंने कहा कोई बात नहीं, बाबा ने मुझे इसीलिए भेजा था, मैंने झूठ बोल के आया हूँ आज भैया को, शायद दादी को मेरी गाड़ी में बैठाना होगा। मैंने उस भाई को बोला तुम वापस जाओ चंडीगढ़, दादी को मैं लेके जाता हूँ। जैसे ही दादी को गाड़ी में बैठाया, देखो बड़ों के शब्द कैसे वरदान होते मिलते हैं। आप यहाँ पर आते हैं, दीदियों के सानिध्य में रहते हैं, दीदियाँ आप लोगों के ऊपर नज दृष्टि डालते हैं, तो दृष्टि का भी महत्व है। और दीदियाँ कुछ मुख से अगर वरदान दे दिए वो सिद्ध भी होते हैं। तो दादी ने भी मेरे को ये वरदान दिया कि आप जैसे भाइयों की मधुबन में ज़रूरत है। एक किलोमीटर भी गाड़ी नहीं आगे बढ़ी थी कि दादी के मुख से निकले हुए शब्द आप जैसे भाइयों की मधुबन में जरूरत है। कुमार जीवन तो थी। मैंने सबसे पहले क्या किया, मोबाइल होते नहीं थे उस समय, तो ब्रदर के ऑफिस में गाड़ी खड़ी की। मैं कहा चलो बाहर देखो कौन आए हैं। तो दादी को देख करके भैया बोले जिंदगी में अगर तूने कोई अच्छा काम किया है तो आज किया है। और फिर मेरे को पेट्रोल के लिए पैसे दिए कि दादी की जब तक जरूरत है तब तक सेवा में रहना। अच्छा, अब मैं मधुबन आया वापस, मुझे नहीं था पता मधुबन में हमारी उस समय मुख्य प्रशासिका दादी प्रकाशमणि थी। दादियाँ, दादी मुरली सुनाती थी, सब दादियाँ सामने फ्रंट पे सोफे पे बैठते थे ओम शांति भवन में। चंद्रमणि दादी उठ के, मैं पहली बारी मधुबन आया, दादी को बोला कि एक भाई का परिचय मैं करवाती हूँ। बड़ी सभा में क्लास में मेरा परिचय करवाया कि ऐसे समय पे मुसीबत में थी मैं, बाबा ने इसको फरिश्ता बन करके हमारे पास भेजा, मेरे को कुल्लू तक छोड़ के आया। दादी प्रकाशमणि ने उसी समय गुलदस्ता देते हैं ना, जब दादियाँ जाते हैं तो गुलदस्ता मेरे को दिया, दृष्टि दी और रामनाथ भाई को बोला जाओ टोली लेके आओ। वो दौड़ा दौड़ा गया, टोली लेके आया। दादी ने मेरे मुख में टोली खिलाई ऊपर हॉल में। उसी समय मैंने संकल्प किया, मैं कहा काश अगर ऐसी आत्माओं के साथ अगर मेरा जीवन सेवा करने का व्यतीत हो तो इससे परे और क्या भाग्य चाहिए। वो संकल्प, और उसके बाद मैं वापस आया। दो मास के बाद बाबा का टर्न शुरू था, तो इंचार्ज भाई को हमने बोल के रखा था कि भी मैं मोटर मैकेनिक का काम करता हूँ, ड्राइविंग भी जानता हूँ। दो मास के बाद मेरे को सेवा में बुला लिया। बस सेवा में बुलाया, उसके बाद आज दिन तक मधुबन में ही रह गया। तो दादी का वरदान मिल गया, वही वरदान।